हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज का ये नया वीडियो में आप सभी को ढेर सारा बहुत सारा स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल। तो दोस्तों आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे Admob को लेकर के। आप में से बहुत सारे भाई लोगों ने कमेंट किया था जो भाई हम अपना प्रोजेक्ट में हम जो एप्लीकेशन बनाते हैं उसमें ओरिजिनल Admob का ad unit ID का इस्तेमाल करते हैं, फिर भी हमें test add show होता है। ठीक है, ऐसा क्यों है? मतलब हमने एक एप्लीकेशन बनाया, उसके अंदर हमारा जो Admob का जो ओरिजिनल आईडी है ना, जो रियल आईडी है, उसका इस्तेमाल किया, और जब भी हम अपना ऐप को ओपन करते हैं तो ऐड का ऊपर test add show होता है। मतलब वो जो ऐड है वो test add show हो रहा है। ऐसा क्यों? हमने तो ओरिजिनल आईडी डाला है ना। ठीक है, तो दोस्तों इसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को स्टार्ट मारते हैं। तो दोस्तों Admob जो है ना समय समय पर अपडेट होता रहता है, और आप लोगों ने जो कमेंट किया था दोस्तों रियल एड शो नहीं हो रहा है, test add show हो रहा है। तो दोस्तों ये देखिए, अगर इस मोबाइल में अगर आप अपना ऐप को बिल्ड करते हैं Android studio या फिर स्केचर कोई भी कहीं से भी, ठीक है, आप पहली बार आपको एक मोबाइल चाहिए ना अपना ऐप को इंस्टॉल करने के लिए, टेस्ट करने के लिए, तो फर्स्ट टाइम आप जिस मोबाइल में अपना बिल्ड हुआ ऐप को इंस्टॉल करेंगे, टेस्ट करेंगे, ठीक है, या फिर बनाएंगे, तो उसी मोबाइल में ही आपको test add देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, अगर आप उस ऐप को कहीं दूसरे मोबाइल में शेयर करके इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पर आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, वहाँ पर आपको ओरिजिनल एड शो होता हुआ देखने के लिए मिलेगा। आपको समझ में आया ना? अगर आप Android studio में एप्लीकेशन बनाते हैं तो आपको एक डिवाइस चाहिए, ठीक है, अपना ऐप को इंस्टॉल करने के लिए। मैं वर्चुअल डिवाइस का बात नहीं कर रहा हूँ। अगर आप Android studio में ऐप वगैरह बनाते हैं तो आपको टेस्ट करने के लिए एक ओरिजिनल डिवाइस चाहिए, ठीक है, आपको इसमें लगा के अपना ऐप को टेस्ट करना पड़ेगा। ठीक है, अगर आप स्केचवेयर में दोस्तों अगर आप ऐप बनाते हैं तो आप यही मोबाइल में, जिस इस मोबाइल में मैं अगर स्केचवेयर में ऐप बनाऊंगा तो इसी में ही इंस्टॉल करूंगा। ठीक है, ऐसा ही बहुत सारे प्लेटफॉर्म है एप्लीकेशन बनाने की, बहुत सारे हैं। तो जिस डिवाइस में फर्स्ट टाइम आप ऐप को इंस्टॉल करोगे तो उस डिवाइस में ही, सिर्फ उसी डिवाइस में ही आपको test add देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि Admob ने दोस्तों पता लग जाता है जो आप फर्स्ट टाइम कौन सा डिवाइस में ऐप को इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, तो उसी में ही, क्योंकि आप टेस्ट करने के लिए पहली बार आप टेस्ट करने के लिए ही इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपको सिर्फ इसी डिवाइस में ही test add देखने के लिए मिलेगा। आप उस ऐप को प्ले स्टोर में पब्लिश कीजिए कि या फिर कहीं पर पब्लिश कीजिए, आप दोबारा डाउनलोड करोगे ना जिस डिवाइस में आपने पहली बार इंस्टॉल किया था, तो उसी में ही सिर्फ आपको test add देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, मतलब मैंने उस ऐप को अनइंस्टॉल कर दिया, उसके बाद प्ले स्टोर में पब्लिश किया, दोबारा डाउनलोड किया, तो फिर भी इसमें टेस्ट ऐड देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों चार पाँच महीना का बाद शायद मैंने ट्राई किया था, देखा था, जो टेस्ट ऐड है वो हट जाता है, ठीक है। दोस्तों ये Admob ने ये क्यों किया है? क्योंकि इनवैलिड एक्टिविटी ना हो, इनवैलिड क्लिक ना हो, क्योंकि आप पहली बार अपना ऐप को फर्स्ट डिवाइस में इंस्टॉल कर रहे हैं टेस्ट करने के लिए, ठीक है। अगर Admob का ऐड इसमें दिखाया जाएगा तो ये तो इनवैलिड क्लिक हो जाएगा ना। Admob का ऐड उसी को देखना चाहिए जिसको इंटरेस्ट है। अगर आप ज़बरदस्ती देखोगे ऐड को, ऐड का पर क्लिक करोगे तो वो तो इनवैलिड एक्टिविटी हो जाता है। दोस्तों अगर आपको ये इनवैलिड एक्टिविटी क्या है पता नहीं है, Admob के अंदर बहुत कुछ ऑप्शंस वगैरह है, कब अप्रूव होता है या फिर Admob एड लिमिट क्यों हो जाता है, या फिर उसके अंदर बहुत कुछ ऑप्शन वगैरह है। दोस्तों अगर आपको इसके बारे में पता नहीं है तो कमेंट जरूर कीजिए, मैं आपका हेल्प करूंगा, उसके बारे में मैं वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा, ठीक है। बहुत टाइम होता है एड लिमिट हो जाता है, तो ऐसा क्यों होता है, या फिर Admob अकाउंट टर्मिनेट हो जाता है, ऐप के अंदर कहाँ कहाँ पे हमें ऐड लगाना चाहिए, कौन सा जगह पर कौन सा ऐड लगाना चाहिए। दोस्तों बहुत सारे सवाल है, अगर आपके मन में भी सवाल है दोस्तों तो कमेंट कीजिए, मैं उस पर पार्टिकुलर एक एक करके वीडियो बना दूंगा, ठीक है। वीडियो का डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में नहीं, कमेंट सेक्शन में आपको कमेंट करना है और इस वीडियो को लाइक कर देना है। अभी तक भी अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके घंटी बटन को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर आपको Android एप्लीकेशन अगर आप बनाना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो आपको वीडियोस मिल जाएगा स्केचवेयर में या फिर Android studio में, ठीक है, कहीं पर भी। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको आपका सवाल का जवाब मिल गया होगा, क्यों हमें टेस्ट एड शो होता है। दोस्तों अगर आप उस ऐप को कहीं दूसरा डिवाइस में इंस्टॉल करेंगे, मतलब शेयर करके, डायरेक्ट नहीं शेयर करके, तो आप देखेंगे उस डिवाइस पर आपको ओरिजिनल एड शो हो, हो रहा है, ठीक है। अगर मैं इसमें पहली बार इंस्टॉल किया था उस ऐप को शेयर कर लूँगा कहीं फ्रेंड का मोबाइल में या फिर घर का किसी का मोबाइल में, आप ट्राई करके देखिएगा तो आपको ओरिजिनल एड शो होता हुआ दिखेगा। दोस्तों अगर फिर भी अगर आपको टेस्ट एड शो होता हुआ दिखाई दे रहा है ना दोस्तों, ठीक है, आपने अपना डिवाइस में इंस्टॉल करके देखा टेस्ट एड शो हो रहा है, आपका फ्रेंड का मोबाइल में देखा उसका मोबाइल में भी टेस्ट एड शो हो रहा है, आपका परिवार का किसी का मोबाइल में देखा टेस्ट एड शो हो रहा है, तो दोस्तों ऐसे में आपको एक काम करना होगा, आपका जो बिल्ड हुआ ऐप को, बहुत सारे एपीके एडिटर, बहुत सारे ऐप आता है, ठीक है, एपीके टूल वगैरह बहुत सारे आता है, उसमें आपको खोल के देखना है क्या आपका Admob का ad unit ID तो चेंज नहीं हो गया है, क्योंकि दोस्तों स्केचवेयर के अंदर बग है, अगर आप स्केचर प्रो वगैरह इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर बग है, अगर आप थोड़ा सा मिस्टेक करते हैं ना तो आपका Admob का ad unit ID चेंज हो जाता है, ठीक है, इसका ध्यान रखिएगा। अभी तो नहीं होता है, अभी आपको ऐसा प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगा, पहले था। अगर आप ओरिजिनल Admob का ad unit ID लगाएंगे ना, रियल ad ID का लगाएंगे ना, जब भी आप अपना ऐप को बिल्ड करेंगे तो चेंज हो जाता है ऑटोमेटिकली। जिस डेवलपर ने स्केचवेयर को बनाया है उसने शायद उसके अंदर बग छोड़ दिया है, देखा नहीं है गलती से, तो रियल एड चेंज हो जाता है, जो टेस्ट एड में चेंज हो जाता है। तो दोस्तों आप टेस्ट करके देखिए, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम आता है ना, कोई भी मतलब दोस्तों कोई भी एरर वगैरह आता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका हेल्प करूंगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं शायद आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो जल्द जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही दोस्तों, बाय बाय।